खुले द्वार की नीती चीन के पूरु में एक छोटा सा देश है जापान सन 895 में जापान ने चीन पर आक्रमन किया जिसमें उसकी विजय हुई अब जापान ने भी चीन को उसी प्रकार की संधी करने को विवश किया जैसे बाकी यूरोपी देशों के साथ हुई थी इस तरह चीन का एक बड़ा हिस्सा अलग-अलग यूरोपी एवं एशियाई सामराजवादी देशों के प्रभाव में आ गया सयुक्त राज अमेरिका लंबे समय से चीन में वेपार कर रहा था उसे चिंता होई अगर सभी एवरोपी देशों ने चीन को अपने उपनी वेशों में बाट लिया तो अमेरिका का वेपार बंध हो जाएगा अमेरिका ने इस तरह चीन के भिन भिन प्रभाव छेत्रों में बाटने का विरोध किया और इसके स्थान पर खुले मुक्त द्वार के नीती के घोशना की इसका अर्थ था कि सभी देश चीन में वेपार करेंगे और किसी भी देश का कोई निश्यत प्रभाव छेत्र नहीं होगा थोड़ी ना नुकूर के बाद सारे देशों ने इस संधी को मान लिया लेकिन ऐसा क्यों हो रहा था? सन 850 तक फ्रांस जर्मनी यह अमेरिका में अध्योगी करण हो चुका था और ये देश सभी नए संभावित बाजारों पर कबजा करना चाहते थे हमने उपर पढ़ा है कि उस समय चीन के जनसंक्या सबसे ज़्यादा थी बड़ी जनसंक्या का अर्थ बड़ा बाजार भी होता है इसलिए दुनिया के सारे अध्योगी करण देश चीन को अपने प्रभाव में लाना चाहते थे एक दूसरी महत्वपून वज़ा थी पूंजी के निवेश के लिए नया छेत्र तलाशना और दुगी करण के पशात हुए फायदे से यूरोप में काफी बड़ी मात्रा में पूंजी जमा हो गई थी जिसे वे उपनी वेशों में रेल लाइने बिछाने वक्क खदान स्थापित करने में लगाना चाहते थे विदेशी नियंत्रन का विरोध हमने देखा कि यूरोपिय देश चीन पर सीधा कबजन न करके अपने हित साध रहे थे चीन का शाषन अभी भी चीनी के ही समराट के हाथों में था लेकिन बहुत बड़े छेत्र पर उसका हुक्म नहीं चलता था उपर से उसे बहुत बड़ी रकम हरजाने के रूपे देनी पड़ती थी जिसके कारण आम लोगों पर करका भार बढ़ता गया लगतार विदेशी शक्तियों से हो रही हार एवं अपमान जनक संधियों से चीन के लोग बदलाओ की जरूरत महजूस कर रहे थे इनमें चीन के अधिकारियों का एक समू भी था इन लोगों ने आधुनिकिक करण के लिए प्रयास किया उनका मानना था कि यूरोप के लोग अपनी सेना और हथियारों के कारण जीत रहे हैं तो चीन में भी आधुनी खत्यारों के कारखाने इस्थापित किये जाएं लेकिन ये प्रयास सफल नहीं हो पाएं इन सभी घटनक्रम ने लोगों में बहुत ही निराशा का भाव फैलाया चुकि चीन के शाशक वर्ग विदेशियों के खिलाफ कुछ नहीं कर पा रहे थे इसलिए जन्ता समराट के खिलाफ हो गई सन 1850 से सन 1900 के बीच में कई विद्रो हुए जिने दबाने के लिए चीनी सरकार ने विदेशी मदद ली गरीब किसानों और मजदूरों ने विदेशियों को दिये गए विशेशा धिकारों के खिलाफ एक गुप्त संगठन बनाया जिसे वो बॉक्सर या मुक्के बाज के नाम से पुकारते थे उनका मानना था कि खास तरह के शारीरिक व्यायाम से वे अजे हो जाएंगे और विदेशी गोलियां उनके शरीर को भेद नहीं सकेंगी सन 1900 में इन विद्रोहियों ने राजधानी बीजिंग के यूरोपी आबादी वाले हिस्से को घेर लिया वे लोग विदेशी शैतानों को फांसी लगाने के नारे लगा रहे थे इन विद्रोहियों ने कई महीनों तक बीजिंग को घेरे रखा था अगस्त 1900 में एक भुराश्ट्री सेना ने बीजिंग पर आक्रमण करके इन विद्रोहियों को हरा दिया व्यापक लूटपाट की और लोगों को निर्दयता से मार डाला चीनी सत्ता इस पूरे मामले में मूग दर्शक बनी रही बॉक्सर विद्रोह की असफलता के बावजूत राश्टवाद की एक मजबूत धारा का जन्म चीन में हो चुका था परिणाम सरूप सन 1911 में मांचु शाषन को खत्म करके चीन में गड़तंत्र इस्थापित किया गया लेकिन चीन को वास्त्विक स्वतंत्रता सन 1949 में क्रांती के द्वारा ही मिली